सब्सक्राइब कर सकते हैं कि मुझे लग रहा है कि आज मैं पढ़ रहा था कि क्रेडिट ग्रोथ जो है रेट ग्रोथ साइटल वह बहुत स्ट्रॉंग हो चुकि है डबल डिजिट्स में पहुची है तो इसका पहला जो बेनफिट मिलेगा वह बैंकिंग सेक्टर को मिलेगा और मुझे लग रहा है कि देखें बैंकिंग में दो ऐसे विकल्प है जो हम को काफी एची लग रहे हैं एक तो सरकारी SBI और दूशरा ICS ये बैंकि मुझे लग रहा है कि SBI बहुत ही अट्रेक्टिव लेवल पर आया है इनका जो योनो एप है जो सभी लोग यूज करते है इसका बीच में रिपोर्ट आया था कि इनके पांच करोर कस्टमर्स है ये कोई छोटा फिगर नहीं है और आगे चलके ऐसा भी मापेट में रिपोर्ट है कि इस योनो एप को यह मोनेटाइस करेंगे इससे काफी पैसा जोटाएंगे तो SBI मुझे लग रहा है बहुत ही इनके दूसरे भी बिजनसे जो अच्छे चल रहा है जैसे की इनके ब्रोकिंग बिजनस है एसेट मैनेजमेंट बिजनस है जन्रल इंस्वरंस बिजनस है तो यह सारे बिजनसे अच्छे तरव से गूंप करेंगे यहां पर मुझे लग रहा है कि 8500 रूपय का टागेट प्र सब्सक्राइब करने के लिए दूसरी बात कैपिटल वूट्स की बात करें तो आपको एलेंटी काफी पसंद है लेंटी ने नंबर्स काफी अच्छे दिखाए थे एक चोटा निवेश किया दा सक्टा और एक्सपोर्ट और पिछले बार हमने आपको आइटी कंपनी बोली जो कंपनी डॉलर कमाती है उसको डेफिनेटली आने वाला साल अच्छा रहेगा उसमें इन पोसेज है उसमें टीसी एस है यह भी ऐसे विकलब है जो आपके पॉर्टपोलियो को स्टेबिलिटी देंगे फोड़ा सा सेव भी रखेंगे और इसमें रिस्क रिवार्ड अभी इस प्राइस से काफी अच्छा लगा मैं सर वापिस बैंकिंग पर आना चाह रहा हूं आपने में को दो सब्सक्स बताएं हैं SBI और आसे से यह प्राइवेट से से भी दे दिया है और पॉब्लिक से भी दे दिया है थोड़ा सा मेरे को अगर लेवल्स बताते हैं कि क्या टा अगर करते हैं तो टार्गेट की देखिए एस बीआए बिट्वीन पॉर फुर्टी तो पॉर से वेंटिक पाइज जा सकता है और मुझे लग रहा है कि कम से कम पान्सों पच्छे सो रुपया का टागेट बारा से पंदरा मैने में पॉसिबल है यह एक बाइए वाला काउं इसमें बहुत बढ़िया नंबर्स एसेट क्वालिटी पे लोग पर आने की अपक्षा है यहां पर मैंने वह भी कहा कि यहनों का जो अगर होता है तो अधिशनल बेनेफिट मिलेगा इसमें कोई डाउट में कि काफी अट्रैक्टिव लग रहा है इस प्राइस पर दूसरा जो आइसे से बैंक बोला था यहां पर हमारा जो टागेट है वह करीवन 875-900 रुपीज यह भी 12-15 मेने के पॉइंट अगर कोई करीदना चाहिए तो डेफिनेटली करीड़ा अभी करीण प्राइस 747 रेंज पर मुझे लग रहा है कि देखे 725 और 750 यह ऐसा एक रेंज है ज जो मुझे लग रहा है कि एक बार इकोनोमी के नंबर्स इंटू होंगे यह पूरी तरह से मैक्रोस पॉजिटिव होने लगे और वहां पर बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा और यही शायद कारण है कि आप देख रहें कि बैंक निफ्टी निफ्टी को अंडर परफॉर्म क करेगी जब पूरे जो अंसर्टेंटी में पूरी करा से निकल जाएंगे तो मैं काफी पॉजिटिव हो मुझे लग रहे है कि जुला एंड तक होपुली एक रोश्या उपरेंटी बार खतम हो जाएगी तो उसके बाद क्लेरेटी आएगी और उसके बाद वापस नॉर्मल स बैंकिंग सेक्टर जाएगी तो वहां से हम टेजी देख सकते हैं उसका इंतिजार कर रहे हैं बैंकिंग सेक्टर पे नज़र है अभिनाज सर्की और उसके बड़िया दो स्टॉक्स प्राइवेट से इसी से बैंक और सरकारी बैंकों से सब्सक्राइब दोनों स्टॉक्स के अंदर में एक्यमिलेशन की रेंज बताती है साने टार्गेट बता दिये हैं और टाइम प्रेम में बता दिया है यह बढ़िया दो स्टॉक्स बैंकिंग सेक्टर के अंदर से जहां पर खरीदारी करके चल सकते हैं अच्छा मुनाफ़ा मिल सकता है बड़ी है ठीक है अमना सर मैं कुछ एक सवाल ले लूँ अगर आपकी पर्मिशन हमाएं बिल्कुल बिल्कुल